हाय एवरीवन, स्वागत आपका चैनल StudyJet में। इस वीडियो में मैं कॉलेज के एग्ज़ाम से रिलेटेड तीन अलग अलग प्रकार के अपडेट लेके आया हूँ, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखते रहिएगा ताकि आपका कोई भी डाउट न बचे। तो जो अपडेट हैं वो देखिएगा। सबसे पहले है कि कॉलेज की परीक्षाओं का सिस्टम कमेटी की रिपोर्ट से तय होगा और bbau की सेमेस्टर परीक्षा 14 से 26 तक रहेंगी और यूनिफॉर्म गाइडलाइन नहीं मिलने के कारण दिक्कत आ रही है। तो क्या कुछ अपडेट हैं, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना ताकि, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और ताकि और कोई भी डाउट हो या को, कोई भी सजेशन हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। सबसे पहले अपडेट आती है bbau की सेमेस्टर परीक्षा 14 से 26 तक। तो bbau जो यूनिवर्सिटी है वो लखनऊ की यूनिवर्सिटी है, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर केंद्रीय विश्वविद्यालय, जिसकी एंड सेमेस्टर यानी कि चौथे, छठे, आठवें व दसवें सेमेस्टर की परीक्षा का आयोजन 14 से 26 जून तक कंडक्ट करवाया जाएगा। परीक्षा ऑनलाइन हो सकती है या फिर ऑफलाइन, इसका निर्णय अभी नहीं हुआ है, तो इसका निर्णय बाद में लिया जाएगा। तो 14 से 26 जून तक जो भी एंड सेमेस्टर हैं, चौ-, चौथा सेमेस्टर, छठा, आठवां और दसवां, इनकी परीक्षाएं होने वाली हैं। अगर परीक्षा ऑनलाइन मोड में कराई जाती है तो जो टाइम है वो पैंतालीस, एक घंटे का रहेगा, सॉरी पैंतालीस मिनट आपको क्वेश्चन करने के लिए और 15 मिनट डाउनलोड अपलोड करने के लिए रहेगा। तो ये अपडेट थी bbau university जो लखनऊ में है उसके रिगार्डिंग। और ये जो न्यूज़ है वो Amar Ujala my city newspaper में आई है, तो आप खुद से भी चेकआउट कर सकते हैं। और अगर कोई ऑफलाइन विभाग ऑफलाइन परीक्षा कंडक्ट करता है तो आप सात से सात जून से लेकर 10 जून तक परीक्षा विभाग से कॉपी प्राप्त कर सकते हैं। तो जो भी स्टूडेंट बिलोंग करता है bbau university से, वो जो भी आपके कॉलेज हैं उनसे ज़रूर कांटेक्ट कर लें। नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। नेक्स्ट अपडेट जो है वो आज के सीकर भास्कर में आई है, 7 जून की अपडेट है, और जिसमें लिखा गया है कि कॉलेज की परीक्षाओं का सिस्टम कमेटी की रिपोर्ट से तय करेंगे। कमेटी 7 दिन में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करेगी। तो क्या कुछ लिखा है एक बार इस, इस न्यूज़ को पढ़ लेते हैं। देखिएगा, जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी परीक्षा का आयोजन या फिर प्रमोशन की प्रक्रिया के लिए, या प्रमोशन करना है तो किस फॉर्मूले से करना है, तो भंवर सिंह भाटी जो शिक्षा मंत्री हैं उन्होंने 7 दिनों में एक, एक कमेटी बनाई है जो 7 दिनों में अपनी रिपोर्ट पेश करेगी इसके रिगार्डिंग। और स्टूडेंट्स को किस फॉर्मूले से प्रमोट करना है या फिर उनके एग्ज़ाम करवाने हैं उसके रिगार्डिंग ये जो कमेटी है वो अपनी रिपोर्ट तय करेगी।
और यहाँ से देखिएगा, कोरोना संक्रमण और लॉकडाउन की वजह से पिछले डेढ़ साल से विश्वविद्यालय व कॉलेजों के नियमित फिजिकल क्लासेज नहीं हो पाई हैं। ऐसी स्थिति में ऑनलाइन क्लासेज हुई। करीब दो माह पूर्व राज्य की कुलपति को ऑर्डिनेशन कमेटी की अनुशंसाओं के आधार पर पेपर पैटर्न में बदलाव किया गया और तथा परीक्षा का समय भी तीन घंटे से घटा घटाकर दो घंटे व कोर्स को साठ परसेंट कर दिया गया, लेकिन इसके बाद भी संक्रमण फैला और लॉकडाउन की स्थिति बन गई। तो अब देखते हैं ये जो कमेटी बनाई है वो क्या कुछ अपनी रिपोर्ट देती है। तो आने वाले समय में आप अपने को पता चल जाएगा। तो चैनल को सब ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूं, आपको पता चल जाए। बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर, क्या कुछ अपडेट है देख लेते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है वो आज की ही है, सात जून की। जयपुर जिला जो दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर आता है उसमें ये न्यूज़ आई है। तो जिसमें लिखा गया है कि जो ये यूनिवर्सिटी है मोहनलाल खोखाड़िया यूनिवर्सिटी, इसने स्टूडेंट्स को प्रमोट कर दिया है बारहवीं के बेस पर, जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स है उसको प्रमोट कर दिया है। और साथ ही साथ इसमें लिखा गया है कि इस साल भी अगर सेकंड ईयर वालों को प्रमोट किया जाता है तो ओनली उनको थर्ड ईयर के पेपर देने होंगे, तो वो उनके लिए भविष्य के लिए ठीक नहीं होगा। और इसमें एक बात कही गई है और इस इस न्यूज़ के रिगार्डिंग मैं वीडियो बना चुका हूँ, तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो इसमें एक बात लिखी गई है कि ugc ने अच्छी तरह से गाइडलाइन जारी नहीं की, इसी कारण दिक्कत आ रही है कि यूनिवर्सिटी, कोई यूनिवर्सिटी क्या फैसला ले रही है, कोई अलग फैसला ले रही है। तो इसी के रिगार्डिंग जो यूनिवर्सिटी है, उस जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो अलग अलग फैसला ले रही हैं। कोई यूनिवर्सिटी तो उन फर्स्ट ईयर वालों को प्रमोट कर रही है, वो ट्वेल्थ के बेस पर ही प्रमोट कर रही है, और कोई यूनिवर्सिटी उनके प्रोविजनली प्रमोट कर लिख रही है ताकि भविष्य में जब भी उनकी परीक्षाएं हों या उनकी परीक्षाएं ली जा सकें या फिर उनको थर्ड ईयर के बेस पर उनको पीछे के मार्क्स दिए जा सकें। तो यहाँ पर देखिएगा, यह समस्या पूरे देश में होने वाली है। दरअसल ugc ने रिजल्ट तैयार करने के संबंध में यूनिवर्सिटीज़ के लिए यूनिफॉर्म गाइडलाइन ही जारी नहीं की। इस कारण पिछले वर्ष सभी विश्वविद्यालयों ने अपने अपने तरीके से छात्रों को प्रमोट कर दिया, जबकि स्कूल शिक्षा में इस साल सीबीएसई ने दसवीं के लिए गाइडलाइन जारी की है। यूनिवर्सिटी के अलग अलग असेसमेंट के कारण अलग अलग विश्वविद्यालयों के स्टूडेंट्स को फ़ायदे व नुकसान में रहेंगे। यानी कि जो भी स्टूडेंट्स अलग अलग यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि कोई भी किसी भी यूनिवर्सिटी से बिलोंग करता है तो उस यून, वो यूनिवर्सिटी फैसला ले ले कि हम प्रमोट करेंगे, दूसरी यूनिवर्सिटी है वो फैसला ले ले कि हम पेपर लेंगे, तो स्टूडेंट्स के वो तो प्रमोट हो गए, दूसरे वाले रिपेयर लेके बैठे हैं, बैक लेके बैठे हैं, तो एक प्रकार से डिस्टर्बेंस सा हो जाएगा एजुकेशन में। तो उसी के रिगार्डिंग ये बात कही गई है कि यूनिफॉर्म यूनि ugc है उसने कोई ढंग से गाइडलाइन जारी नहीं की, उसी कारण ये दिक्कत आई आ रही है। अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ अलग अलग फैसला ले रही हैं। तो देखते हैं आने वाले समय में क्या कुछ अपडेट रहती है, तो इसके रिगार्डिंग मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, और अभी तक कोई भी डाउट बचा हो आपका तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट इसी प्रकार के अपडेट में कॉलेज एग्जाम से रिलेटेड। तब तक के लिए गुड बाय।